नमस्कार, आज हम आपको दिखा रहे हैं CAT 323 D3 excavator का केबिन रिव्यू। तो आप देख सकते हैं हमारे सामने ये कैबिन है, बहुत ही सुंदर और वर्ल्ड क्लास कह सकते हैं कंफर्टेबल ऑपरेटर स्टेशन। तो एक एक करके हम जानते हैं इनके फंक्शन के बारे में। तो ये सीट है, सिक्स वे एडजस्टेबल सीट आप देख सकते हैं, और ये दोनों जॉयस्टिक बहुत ही अर्गोनॉमिकली पोस्टेड है। ये इसको यहाँ पे अरेंजमेंट जो ऑपरेटर के दोनों साइड में आप देख सकते हैं ये किया हुआ। और ये मशीन को मूव करने का फंक्शन जो आप देख सकते हैं दोनों। उसके बाद में ये स्क्रीन दिया हुआ है इसमें, बहुत ही आधुनिक। इसमें नीचे जो आप देख सकते हैं बटन्स, इससे आप सेटिंग कर सकते हैं इसमें। और डिस्प्ले में इंफॉर्मेशंस आप देख सकते हैं फ्यूल का, टेम्परेचर का इसमें। और उसके बाद और भी जो फंक्शंस है वो इधर राइट साइड में दिए हुए हैं ऑपरेटर केबिन के। पीछे काफ़ी स्पेशियस है, मोबाइल चार्जिंग का प्रोविज़न है और कुछ सामान रखना है उसके लिए प्रोविज़न दिया हुआ है। ये पीछे इमरजेंसी एग्जिट डोर भी दिया हुआ है, वेल प्लेस्ड। और इसके बाद में आप एसी वेंट्स आप देख सकते हैं जो पीछे की तरफ दिए हुए हैं। और ये आपका रेस्ट दिया हुआ है इसमें। पीछे काफ़ी स्पेस है सामान रखने के लिए, अडाप्टर का इसमें ये अलग से एक कनेक्टर भी दिया हुआ है। तो ये इस तरह से आप कह सकते हैं ये केबिन काफ़ी कंफर्टेबल है। और व्यू मैं आपको दिखाता हूँ। और ये हम बैठ गए ऑपरेटर सीट पे, यहाँ से देखिए विजिबिलिटी काफ़ी शानदार है। साइड में भी मशीन का विजिबिलिटी है। और इस इधर से आप इसके हाइड्रोलिक इम्प्लीमेंट्स भी आप देख सकते हैं, जो यहाँ पे स्विंग मोटर है वो आपको दिख रहा है। और पीछे इंजन कंपार्टमेंट, इंजन का जो हुड है वो देख सकते हैं। तो काफ़ी स्पेशियस कैबिन है, काफ़ी कंफर्टेबल कैबिन है और वर्ल्ड क्लास कह सकते हैं। इसमें बहुत ही अर्गोनॉमिक डिज़ाइन का ऑपरेटर स्टेशन बनाया गया है। इसका एसी भी काफ़ी पावरफुल है और विजिबिलिटी तो आप देख ही रहे हैं। तो कैटरपिलर 323 D3 operator के लिए बहुत ही कंफर्टेबल, बहुत ही अर्गोनॉमिकली डिज़ाइन केबिन आपको देता है। आपके कोई भी सवाल होगा तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके अपने सवाल पूछ सकते हैं।